पार्ट उन के स्टार्ट होते ही, हम देख्ते हैं ली शुहांग तीन बंदे को हरा कर अखाना में फते ह पा लेता है, और हम अगले ही पर सुहांग को अपनी कम्पनी के बाहर देखते हैं, जिदर उसे जियांग किंग दिखती है जिसकी शकल वो नहीं देख पाता और वो अंदर चला जाता है और जियांग किंग अपना इंटरव्यू देने के लिए कमपनी आती है और एकसेडेंटली हांग में कौफी गिरा देती है और वहां से जल्दी में निकल जाती है और इधर हम हुआंग जी, शुआन और टैनले को देखते हैं जहां जियांग को हुआंग गलत रास्ता नहीं बताना चाता था बट टैनले उसे घलत रास्ता बता देता है इधर क्योंकि हांग शू डायक्टर था वो कांफरेंस रूम पहुंचता है जहां हुआंग यू और टैनले थे लड़की आती है और अपना हुसन का जादू चलाने लगती है मगर हांग शू उसे जलील करके भगा देता है यू बहार आता है जहां वो जियांग को दिखता है और हमें पता चलता है जियांग यू का सिर्फ सीन्य ही नहीं वह से पसंद भी क्या करती थी और वह अंदर आत का ध्यांग में पढ़ता है दोनों एक दूसरी को देख हैरान थे हांग शू जियांग को इस रूम से गैट आउट कर देता है हांग शू के जाने के बाद यह सारे यूनिटी बना के अपनी बहन को एडमिट करने के लिए पूरी जी जान लगा देते हैं और यू आकर जिया है और उसका ध्यान हटा देती है और उसके अप्रोच करने लगती है कि उसका घर यहीं है अगर वो चाहे तो कभी भी आ सकता है बट हांग शू सुनता भी नहीं है कि दसक्सिस की खुशी में जियांग और रोना पूरी रात भर पार्टी करते हैं और टैनले हुआंग और य एक्टर ली के घर पहुंसती है हांग शुल सभी में जियांग को देख हैरान था क्यूंकि उसने तुसे एडमिट किया भी नहीं था लेकिन फिर भी वह उन सभी को अंदर बुडा लेता है और अंदर आते ही उनमें जुल्म करने लगता है कि उन सब को पिंग टीशट पहनन होंगे टैनले बोलता है आपको भी पहनना होगा और हमें दिखता है इन महाजन ने पहले से ही वो टीशट पहना हुआ था इधर वो जियांग को बोलता है उसे सब कुछ सीखना होगा सीन में सबको सैनेटरी नेपकिन को लेकर एक्स्प्रेंट करना था जियांग बहुत तो हांग शू बोलता है क्योंकि वो उस टाइम भूल गया था और वहां से चला जाता है नेक्स मॉर्णिंग यू जियांग के साथ आके सैनेटरी पैट कैसे बेचना है वो दिखाता है तो टैनले उसके बाद आता है जो उसे सैट यूज करते हुए पैट देता है जो देख जियांग बोलती है क्या तुम कस्टमर को ऐसे बेचोगेए और तीजाना नमबर हुआंग का था जो जियांग को बहुत क्यूटनेस के साथ उसे नपकिन देता है जो देख जियांग तुरंग ले लेती है तो वह हांग शू आकर बोलता है एल उसकी तो यू और तंट यू जिसकी हांगसू अच्छे से धुलाई करता है और जाने की धुलाई करता है हूँ भाग रहा था जिधर हांगशू से पकड़ लेता है और उसे भी इस चैप बैटना ही पड़ता है नेक्सीन में दर से 3 वा बैट पर आगए थे नेक्स मौनिन ये सारे बिक फस्ट कर रहे थे टैनले को ये नाश्टा खाने पर ऐसा फील हो रहा था कि जैसे कि वो बकरी हो क्योंकि ऐसी घांस भूसे तो बकरियां और गाही खाते हैं वहां हांग शू आकर बोलता है तुम्हें पॉइंट्स मिलेंगे एक्जाम देने पे मेरे सारे बकरियों उसके जाते ही टैनले बोलता है ये पॉइंट दे रहा था ये फिस एड यूज कर रहा था यहां हुआं का ध्यान सिर्फ और सिर्फ खाने पे था अरे हां खाना जैसा भी हो खाना तो खाना होता है चाहे बकरी का ही क्यों नहों लेकिन टैनले को बस अपनी चोटी बेहन के लिए शिंता हो रही थी तो यू बोलता है मुझे यकीन है वो स्मूदली पार्क कर लेगी इदर एक्जाम चालू होने वाली थी तो हांग शू टैनले की बाड़ी से च चीट निकलवा लेता है आप सब इससे बोलना चाहती हूं कि वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बैल को भी प्रेस कर दें कि जिससे आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले जाएं यहां एक्जाम चालू होती है जहां काफी बॉडिगार्ट्स लगे हुए थे जहां सारे मेलकर जियांग को चीट करवाने के लिए बड़ी खोशिश करते हैं और फिवांग अपन पूछने आई थी वह लोग शापिंग के लिए जाते हैं उनके सामने से एक लड़की गुजरती है जिससे की दो जिससे की वह तीनों एक दूसरे को देख नहीं पाते हैं इधर यह दोनों शापिंग करके आ गये थे जहां शू बुस्से में आ गया था कि वह लोग पूरे एक मिनट और पंदरा सिकेंड लेट थे और से कोई भी एक्स्प्लिनेशन नहीं चाहिए थी तब ही टैनले जियांग के पास आकर उसकी मंगवाई हुए चीज मांगता है बट वो नहीं लाई थी तो वो उस पे गुसा होकर बोलता है वो सब कुछ हांग शू को बता देगा इदर ये लोग नूडल्स खा रहे थे जिदर हुआंग और टैनले यू और जियांग का खाना चुरा लेते हैं इदर जियांग चाह भी चुरा रही थी जिदर उसे हांग शू पकड़ लेता है और वो से सजा देता है कि उसे 10 लैप्स में धकी तरह कूदना होगा और जिया से बारिश चालू हो जाती है तो हांग शू को भी अच्छा नहीं लगता तो वो भी कूदने लगता है यह कूदेगा पर उन सब को रोके गए नहीं वाह और हम नेक्स मॉर्णिंग का सीन देखते हैं जहां आज इन सभी की लास्ट क्लास थी और हांग शू उन्हें अपना ग्यान दे रहा था जो सुन जियांग बड़ी खुश हो जाती है कि उन्होंने इतना अच्छा बोला और सारे उसे ही देखने लग जाते हैं अब जियांग अपने घर में थी जिसे आज पहली बार आफिस में जाना था जहां रोना उसे ड्रेस देती है पहनने के लिए और ज सारे लड़के को देख पगला जाती है और इधर जियांग कमपनी में अपने काम में पहले दिन आई थी इसलिए वो बहुत जादा खुश थी पूरे आफिस को घूर रही थी और वो अंदर आती है जहां आते ही हांग शू उसे फायर कर देता है अपने गंदे रीजन के आती है और अपने रीजन्स बताने लगती है यहां रहने के हांग शू मान तो जाता है बट उससे एक रिपोर्ट बंगता है और वहां से चला जाता है यहां उदास थी कहीं वह फायर नहों जाए लेकिन रोना अपने च्छत से टेलेस्कोप से उन विला वाले लड़कों को देख रही थी जिसमें की हांग शू भी था रोना जियांग को भी देखने को बुलाती है तो जियांग की नजर उस पे जाती है तो वो चीप जाती है और हांग शू भी जियांग को देख लेता है आखिर चील की निगाज टेरीस बंदेगी इदर हांग शू सोया हुआ था जिदर उसे सपने में वही लड़की दिखती है जिसने उसे नंगा किया था और उसे उस लड़की में जियांग दिखती है और फिर वो उस खौफनाक सपने से उड़ता है और किसी को इमेल करता है तब हम टैनले को देखते हैं जो होट सी लड़कियों की फोटोस देख रहा थ और हांक शू को ढूनता हुआ उसके रूम पहुंचता है जिधर वो इसके लैप टॉप में इमेल पढ़ लेता है और उसे लगता है कि हांग शू को फिमेल फोबिया है इदर ऑफिस में टैन ले आकर जियां को वर्ट करता है कि जल्द ही उसका बोस उस पर भढ़केगा तभी हम हांकशु को देखते हैं, जो अपनी इमिल देखता है और वो अपनी जादू की छड़ी ड्रावल में रखता है और वो जैसे ही अपने इमिल को रिलाइस करता है, तो वो जठ से जियां को बुलाता है और इसी के साथ इस पार्ट की एंडिंग हो जाती है Don't let me down It might as well be lost but I'm found I'm waiting for your love You just keep me hanging on And I Some deserve to stay And I I will find my way Just know you're not alone Cause I'm your home I wanna be with you always now You're not alone Cause I'm your home Whoa In the dark we fight You take the wrong And you make it